अब इन दोनों ईयरफोन में मैं 100% के वॉल्यूम पर कॉन्टीन्यूसली सॉन्ग्स प्ले करने वाला हूँ। देखते हैं कितना देर तक जो है ये ईयरफोन प्लेबैक टाइम देती है।
अगर आप ऑनलाइन काफी ज्यादा शॉपिंग करते हैं, ऑफर्स एंड डील्स सर्च करते रहते हैं, तो आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं DESi CONSUMEr Deals, क्योंकि वहां पर हम daily online shopping deals and offer share करते हैं। तो पहला पहला लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और ज्वाइन हो जाइए। तो बोट ब्रांड ने रिसेंटली लॉन्च किया है nirvana ion का successor nirvana ion ANC। ANC लग गया पीछे तो आप समझ सकते हैं कि इसके अंदर ANC का फीचर है। पुरानी वाली में ANC का फीचर नहीं था। nirvana ion की जो प्राइसिंग है 2200 रुपीज है और nirvana ion ANC की जो प्राइसिंग है 2500 रुपीज है। तो इस वीडियो में दोनों के बीच में हल्का फुल्का कंपैरिजन भी कर लेंगे। मेनली मैं आपको boat nirvana ion का एक डिटेल रिव्यू दूंगा क्योंकि मैं इसको पिछले सात दिन से यूज कर रहा हूं। बाकी nirvana ion का डिटेल रिव्यू आपको चैनल पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो करते हैं स्टार्ट। nirvana ion ANC को अनबॉक्स तो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, बाकी एक बार बॉक्स के ऊपर नजर मार लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस टाइप का हमें बॉक्स देखने को मिलता है। आगे साइड पर जो है TWS की इमेज बनी है, कुछ फीचर्स मेंशन किए गए हैं। पीछे की साइड पर भी कुछ फीचर्स देखने को मिलते हैं और उसी के नीचे मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स और एमआरपी वगैरह देखने को मिलती है। यहाँ पर पैकेजिंग प्रीमियम देखने को मिलती है। बाकी बॉक्स कंटेंट की बात करें तो सबसे पहले पेपर वर्क देखने को मिलता है, जिसमें कि मेन है एक वारंटी कार्ड। ये Truly wireless earphone one year की वारंटी के साथ में आती है। बाकी इसका जो यूजर मैनुअल है वो आप इसकी ऐप के थ्रू देख सकते हैं। नेक्स्ट कुछ एक्स्ट्रा एयरमफ्स दिए गए हैं लार्ज और स्मॉल साइज के। Next type A to type C charging cable दी गई है जिसकी क्वालिटी अच्छी है, लेंथ आप देख सकते हैं। नेक्स्ट मेन बात करें चार्जिंग केस और ईयरफोन की, तो क्रीमी व्हाइट कलर का चार्जिंग केस है, इसमें ब्लैक कलर भी अवेलेबल है। इसकी बात करें तो उसका जो डिजाइन एंड शेप है, जो एक नॉर्मल से चार्जिंग केस होते हैं एवरग्रीन टाइप, जो कि दिखने में हमेशा अच्छे लगते हैं, और ये वाला चार्जिंग केस भी दिखने में काफी अच्छा लग रहा है। बाकी इसका जो टोटल वेट है 56 ग्राम है, हल्का सा बल्कि फील देगा। बाकी जो साइज है ना ज्यादा बड़ा है ना एकदम छोटा है, ठीक ठाक मैं साइज बोलूंगा। बाकी जो मटेरियल है एक अच्छी क्वालिटी का ग्लॉसी प्लास्टिक यूज किया गया है और साथ ही में सेंटर में जो सिल्वर कलर की स्ट्रिप दी गई है, दोनों का कॉम्बिनेशन चार्जिंग केस को एक हटके और प्रीमियम फील प्रोवाइड कर रहा है। हालांकि ग्लॉसी प्लास्टिक का एक नेगेटिव पॉइंट भी है, स्क्रैचेस जल्दी आएंगे, थोड़ा सा प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, लेकिन प्रीमियम लग रहा है, मस्त लग रहा है चार्जिंग केस देखने में। केस की आगे की साइड पर बोट की ब्रांडिंग है, उसी के नीचे मैंने अपना नेम कस्टमाइज करवाया है नाइनटी नाइन रुपीज एक्स्ट्रा पे करके। मैंने बोट की ऑफिशियल वेबसाइट से इसे बाय किया था, तो वहां पर कस्टमाइज your name का ऑप्शन दिया गया था, तो आप भी करवा सकते हैं। बाकी उसी के नीचे एक सॉफ्ट इंडिकेशन लाइट देखने को मिलती है और नीचे की साइड पर टाइप सी चार्जिंग पोर्ट और एक रीसेट बटन दिया गया है। अब यहाँ पर बिल्ड के मामले में भी चार्जिंग केस मुझे काफी बढ़िया लगा, प्रीमियम फील तो दे ही रहे, साथ ही साथ इसकी जो हिंज है या फिर जो कैप है वो एकदम स्टेबल दी गई है, बिल्कुल भी लूज फील नहीं देती है। तो यहाँ पर जब इसे ओपन या फिर क्लोज करते हैं तो एक प्रीमियम फील प्रोवाइड करती है। बिल्ट वाइज भी मुझे चार्जिंग केस काफी बढ़िया लगा। बाकी अगर मैं इसको कंपेयर करूं उसके प्रीडिसेसर nirvana ion से, तो यहाँ पर लुक, डिजाइन, बिल्ड सब कुछ सेम देखने को मिलता है। यहाँ तक कि दोनों का वेट भी सेम है, 56 ग्राम 56 ग्राम, बस जो डिफरेंस आ रहा है वो आ रहा है मटेरियल का। nirvana ion ANC पे ग्लॉसी प्लास्टिक देखने को मिलता है, nirvana ion पे हमें मैट फिनिश वाला प्लास्टिक देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात करें ईयरफोन की, तो फुल इंडिया डिजाइन की ईयरफोन है, रबर एयरमफ्स वाला डिजाइन है और साथ ही में स्टेम देखने को मिलते हैं। मटेरियल यहाँ पर ग्लॉसी प्लस मैट फिनिश वाला प्लास्टिक यूज किया गया है।
पीछे वाली साइड पर पूरा मैट फिनिश वाला प्लास्टिक है और जहां पर हाउसिंग है वहां पर ग्लॉसी प्लास्टिक देखने को मिलता है। ओवरऑल जो मटेरियल और डिजाइन है ईयरफोन को एक प्रीमियम फील प्रोवाइड कर रहा है। बाकी इसकी ईयरमफ्स की रबर भी सॉफ्ट है और जो स्पीकर ग्रिल है वो भी सॉलिड मटेरियल की देखने को मिलती है, बट वो मुझे मेटल का मटेरियल नहीं लग रहा, लेकिन सॉलिड मटेरियल यूज किया गया है। बाकी फंक्शंस और फीचर्स की बात करें तो दोनों ईयरफोन पर डॉटेड इंडिकेशन लाइट देखने को मिलती है और साथ में टच कंट्रोल के साथ में आती है। तो यहाँ पर टच कंट्रोल कैसा वर्क करते हैं बता देता हूँ। दोनों साइड के सिंगल टैप पर सॉन्ग को पॉज या प्ले कर सकते हैं या फिर कॉल को कट या रिसीव कर सकते हैं। दोनों साइड के डबल टैप पर नेक्स्ट या प्रीवियस सॉन्ग प्ले कर सकते हैं और दोनों साइड के ट्रिपल टैप पर बीस्ट मोड यानी कि गेमिंग मोड को ऑन या ऑफ कर सकते हैं और राइट साइड के लॉन्ग टैप पर एएनसी मोड को ऑन या ऑफ कर सकते हैं और लेफ्ट साइड के लॉन्ग टैप पर साउंड क्वालिटी में चेंज कर सकते हैं। इसके टच सेंसर्स एकदम फाइन वर्क करते हैं, मुझे कोई भी कमी नहीं देखने को मिली। बाकी इसकी ऐप के थ्रू यानी कि बोट हेरेबल ऐप के थ्रू आप इसके टच फंक्शंस में चेंजेस कर सकते हैं। उसके टच कंट्रोल के थ्रू आप वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, वॉइस असिस्टेंट ऑपरेट कर सकते हैं, गेमिंग मोड ऑन ऑफ कर सकते हैं और भी फंक्शंस दिए गए हैं, आप इसकी ऐप में देख सकते हैं। बाकी जो ईयरफोन है I P X four rating के साथ में आती है, तो वाटर रेजिस्टेंट है, हल्के फुल्के पानी की छींटे या फिर पसीना लग जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। बाकी अगर मैं निर्वाणा आयन एएनसी की ईयरफोन को विदाउट एएनसी वाली ईयरफोन से कंपेयर करूं तो यहाँ पर लुक, डिजाइन, बिल्ड सब कुछ सेम देखने को मिलता है, मटेरियल का हल्का सा डिफरेंस है, बाकी एकदम सेम है। नेक्स्ट बात करें ब्लूटूथ और कनेक्टिविटी की, तो इसमें 5.2 ब्लूटूथ वर्जन देखने को मिलता है। तो उसको मैं एंड्रॉइड फोन, आईफोन, लैपटॉप और टैब चारों से मैं कनेक्ट कर चुका हूं। मुझे कनेक्टिविटी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिली और साथ ही में फास्ट पेयरिंग दी गई है। चार्जिंग इसको ओपन करते ही पांच सेकंड में कनेक्ट हो जाता है जिस भी लास्ट डिवाइस से कनेक्ट किया था, और इसकी कनेक्टिविटी 10 मीटर की रेंज में एकदम फाइन वर्क करती है। और इसमें हमें मल्टी पॉइंट कनेक्टिविटी भी देखने को मिलती है, मतलब कि एक टाइम पर दो डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मेरे लैपटॉप से कनेक्टेड है, सेम टाइम पर मेरे स्मार्टफोन से भी कनेक्टेड रहेगा, दोनों में मैं यूज कर सकता हूं ईयरफोन को एक टाइम पर। ये फीचर इसमें ऐड कर दिया गया। इसका जो प्रीडिसेसर है निर्वाणा आयन, उसमें ये वाला फीचर नहीं था, इसमें दिया गया है। नेक्स्ट बात करें ऐप सपोर्ट की, तो इसमें बोट हेरेबल ऐप सपोर्ट देखने को मिलता है। ऐप के थ्रू आप इसका नॉइस कैंसिलेशन ऑन ऑफ कर सकते हैं। बोट इक्वलाइजर का ऑप्शन दिया गया है, तो वहां पर इसकी साउंड क्वालिटी में आप चेंजेस कर सकते हैं। उसके बाद टच का ऑप्शन दिया गया है, जो कि आप इसके टच कंट्रोल में चेंजेस कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था। उसके बाद सिस्टम का ऑप्शन दिया गया है, वहां से आप इसका इन ईयर डिटेक्शन को ऑन ऑफ कर सकते हैं, मल्टी पॉइंट कनेक्टिविटी को ऑन ऑफ कर सकते हैं, इसका यूजर मैनुअल वहां से आप रीड कर सकते हैं। तो ये सब चीजें इसकी ऐप में दी गई हैं, जो कि ठीक ठाक फीचर्स और फंक्शंस देखने को मिलते हैं इसकी ऐप में, और इसकी ऐप एकदम फाइन वर्क करती है। बाकी इसकी जो प्रीडिसेसर है निर्वाणा आयन, उसमें भी हमें यही सेम ऐप सपोर्ट देखने को मिलता है, सेम टू सेम वर्क करता है। नेक्स्ट बात करें इसके एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन की, तो इसमें अप टू 32 डीबी का एएनसी दिया गया है। तो इसका एएनसी मैंने इसको यूज किया आउटडोर, तो जो ओवरऑल सराउंडिंग में नॉइज होता है शै शो शो, ये तो काफी हद तक दब जाएगा, वो इरिटेट नहीं करेगा। लेकिन जो कई बार बाइक मोटर ट्रैफिक का जो नॉइज होता है, मतलब उसका नॉइज 50 टू 60% तक दब जाएगा, 40% कानों में पड़ेगा, मतलब इरिटेशन नहीं फील होगी ओवरऑल, मैं ये बोल रहा हूँ। इंडोर की मैं बात करूं, जैसे फैन चल रहा है तो वहां पर 50-60% तक नॉइज दब जाएगा। और जैसे मेरे बैकग्राउंड में अभी ना पीछे मोटर चल रही है, तो मैंने इसका एएनसी यूज किया, उसका मुझे 20-30% नॉइस कानों में पड़ रहा था, बाकी जो इरिटेशन थी एकदम दूर हो गई। प्राइस के हिसाब से मुझे ठीक ठाक अच्छा लगा इसका एएनसी। अगर मैं कंपेयर करूँ इसके सामने जो आती हैं नोट बड्स 2 और रियलमी बड्स T300, उनके मुकाबले में इसका एएनसी थोड़ा सा नीचे है, वो 20-30% बेटर है इससे एएनसी के मुकाबले में। बाकी 2800 रुपीस के प्राइस के हिसाब से इसका एएनसी थोड़ा सा और बेटर हो सकता था, मुझे ठीक ठाक अच्छा सा लगा। नेक्स्ट यहाँ पर अब बात करें फिटिंग की, तो सबसे पहली चीज फिटिंग एक सब्जेक्टिव मैटर है, किसी को अच्छी फिटिंग आएगी, किसी को अच्छी फिटिंग नहीं आएगी। बाकी मुझे इसकी फिटिंग अच्छी आई क्योंकि इसकी ईयरफोन की जो हाउसिंग का साइज है वो एकदम ठीक ठाक प्रॉपर दिया गया, ना ज्यादा बड़ा है ना एकदम छोटा है। दिखने में ईयरफोन बड़ी लग रही है, बल्कि फील दे रही है और इसका जो वेट है 5 ग्राम ईच है। तो मैंने इसको जिम में वर्कआउट, रनिंग, साइकिलिंग करते वक्त यूज किया गया, इजीली कानों से नहीं निकलती है, ग्रिप अच्छी बनी रहती है। लेकिन घर में मैंने जैसे नॉर्मल एक्टिविटी होती है लाइक खाते वक्त या फिर बोलते वक्त, डांस करते वक्त यूज करा था, हल्की हल्की कानों से लूज हो रही थी, अंदर की तरफ प्रेस करना पड़ रहा था, ये चीज भी मुझे देखने को मिली। तो यहाँ पर इसकी फिटिंग को मैं अच्छा बोलूंगा, बेस्ट भी नहीं है और एकदम बेकार भी नहीं है, मीडियम अच्छी है। नेक्स्ट बात करें इन एयर डिटेक्शन के फीचर की, तो इसमें इन एयर डिटेक्शन का फीचर दिया गया है, कैसा वर्क करता है दिखा देता हूं। यहाँ पर मैंने सॉन्ग प्ले कर दिया, ईयरफोन कानों में लगा दिया। अब यहाँ पर मैं निकालता हूं कानों से बाहर, सॉन्ग पॉज हो गया, प्ले हो गया, पॉज हो गया, प्ले हो गया। तो आपने देख लिया इसका इन एयर डिटेक्शन का फीचर एकदम सही वर्क कर रहा है। लेकिन मैं आपको बताऊं इसमें कुछ कमियां भी है। कई बार हल्का सा कानों से लूज होती है ना ईयरफोन, सॉन्ग पॉज हो जाता है। जब आप दोबारा इसको प्रेस करेंगे अंदर की तरफ, प्ले होगा फिर पॉज हो जाएगा, प्ले होगा फिर पॉज हो जाएगा। मतलब कई बार काफी इरिटेट करता है इसका इन एयर डिटेक्शन का फीचर, लेकिन नॉर्मली सही वर्क करेगा। कमी मैंने आपको बता दी। आप इसकी ऐप के थ्रू इसका इन एयर डिटेक्शन का फीचर ऑफ कर सकते हैं, जो कि मुझे इरिटेट कर रहा था तो मैं इसको ऑफ करके ही यूज कर रहा था। ऐसा मुझे लगा इसका इन एयर डिटेक्शन का फीचर। बाकी ये वाला फीचर हमें इसके प्रीडिसेसर निर्वाणा आयन में देखने को मिलता है और सेम तरीके से वर्क करता है, जो कमियां इसमें है इसमें भी वही कमियां हैं। नेक्स्ट बात करें सबसे मेन चीज साउंड क्वालिटी की, तो इसमें 10 mm के स्पीकर ड्राइवर्स देखने को मिलते हैं और साथ ही में दो टाइप की साउंड क्वालिटी के साथ में आता है। एक है बोट सिग्नेचर साउंड और दूसरी है क्रिस्टल बायोनिक साउंड। तो यहाँ पर सबसे पहले जो बोट सिग्नेचर साउंड है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो उसमें जो बेस है काफी अच्छा थम्पिंग लाउड प्रीमियम बेस सुनने को मिलता है, बेस सुनकर मजा आया। वोकल्स भी क्लियर समझ में आता है, चाहे आप मूवी देख रहे हैं या फिर सॉन्ग सुन रहे हैं। लेकिन कई बार बेस वोकल्स के ऊपर थोड़ा सा आपको ओवर पावर्ड फील देगा, मतलब बेसी बेसी ज्यादा फील होगा आपको। जो ट्रेबल्स है वो भी मुझे ठीक लगे, फुल वॉल्यूम पर नॉइजी फील नहीं देते। जो लाउडनेस है वो भी काफी अच्छी दी गई है, आप 70 टू 80% के वॉल्यूम पर म्यूजिक सुनेंगे। यहाँ पर एक चीज मैं बोलूंगा, इसकी जो बोट सिग्नेचर साउंड है उसमें ना आपको थोड़ा सा बेसी बेसी ज्यादा फील होगा, मुकाबले के एक क्रिस्पीनेस जो होती है ना वो थोड़ी कम फील होगी, मतलब बेस अच्छा दिया गया वो आपको फील होगा। बाकी जो इसकी दूसरी साउंड क्वालिटी है क्रिस्टल बायोनिक साउंड, उसमें बेस दब जाएगा, हल्का फुल्का बेस आएगा, ट्रेबल्स ज्यादा होंगे और वोकल्स ज्यादा होंगे। अगर आपको बेस ज्यादा नहीं पसंद तो वो वाला मोड दिया गया, वो भी काफी अच्छा है, एकदम क्लियर है। यहाँ पे इसके 2800 रुपीस के प्राइस को ध्यान में रखते हुए इसकी साउंड क्वालिटी को मैं रेटिंग दूंगा 8 आउट ऑफ 10। अब मैं निर्वाणा आयन एएनसी की ईयरफोन की साउंड क्वालिटी को अगर मैं कंपेयर करूं निर्वाणा आयन विदाउट एएनसी वाली ईयरफोन की साउंड क्वालिटी से, तो यहाँ पर जो बोट सिग्नेचर साउंड है दोनों की सेम है, उसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। लेकिन जो boat nirvana without ANC वाली ईयरफोन में बैलेंस मोड दिया गया ना, वो मुझे उतना अच्छा नहीं लगता। लेकिन nirvana ion ANC में जो दूसरा क्रिस्टल बायोनिक साउंड वाला मोड दिया गया है वो डेफिनेटली अच्छा है, ये मैं बोलूंगा। नेक्स्ट बात करें कॉलिंग की, तो दोनों ईयरफोन मिलाकर टोटल चार माइक्स देखने को मिलते हैं और साथ में एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन के साथ में आते हैं। तो पहले आप कॉल रिकॉर्डिंग सुन लीजिए।
पहले एक बार आप बाहर का नॉइस सुनिए, पीछे ट्रैफिक है और ट्रैफिक का अच्छा खासा नॉइज आ रहा है।
अब यहाँ पर जो आप एक कॉल रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं इसके माइक के थ्रू रिकॉर्ड हो रही है, तो यहाँ पर आप अंदाजा लगा सकते हैं कैसे इसकी माइक की क्वालिटी और एक प्रॉपर कॉल रिकॉर्डिंग है, दूसरे पर्सन के एंड पर कॉल रिकॉर्ड हो रही है।
आउटसाइड काफ़ी नॉइज था, ट्रैफिक और हॉर्न का काफ़ी नॉइज आ रहा था, लेकिन इसके थ्रू जो मेरी आपने वॉइस सुनी उसमें नॉइज मैं बोलूँगा 70% तक दब गया था, लेकिन कुछ नॉइज इसमें कैप्चर हो रहा था हॉर्न वगैरह का, ट्रैफिक का। बाकी जो मैं बोल रहा था वो एकदम क्लियर समझ में आ रहा था, उसमें मुझे कोई भी डिस्टोर्शन, दबा दबा बिल्कुल भी फील नहीं हुआ। यहाँ पर इसकी कॉलिंग मैं अबव एवरेज बोलूंगा। यहाँ पर आउटडोर के लिए कॉलिंग मुझे ठीक लगी, लेकिन इंडोर के लिए मैं बेस्ट बोलूंगा। बाकी इसकी जो प्रीडिसेसर है nirvana ion without ANC वाली, उसकी कॉलिंग मुझे ज़्यादा बेटर लगी थी, उसकी भी आप कॉल रिकॉर्डिंग सुन लीजिए।
पहले एक बार आप बाहर का नॉइज सुनिए, पीछे ट्रैफिक है, अच्छा खासा नॉइज आ रहा है।
अब यहाँ पर जो आप एक कॉल रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं इसके माइक के थ्रू रिकॉर्ड हो रही है, तो यहाँ पर आप अंदाजा लगाइए कैसे इसकी माइक की क्वालिटी और ये जो कॉल रिकॉर्डिंग है रिसीवर के एंड पर रिकॉर्ड हो रही है।
नेक्स्ट बात करें गेमिंग की, तो 60 मिली सेकेंड्स की लो लेटेंसी दी गई है विद गेमिंग मोड। तो पहले आप गेमिंग डेमो देख लो। यहाँ पर मैं ज़्यादा गेमिंग तो नहीं करता हूँ, जितनी भी मैंने इसके थ्रू गेमिंग करी मुझे ठीक लगी, इसकी लो लेटेंसी सही से वर्क कर रही है, तो आप गेमिंग को लेकर भी सोच सकते हैं। बाकी इसकी जो प्रीडिसेसर है nirvana ion without ANC वाली ईयरफोन में भी सेम लो लेटेंसी दी गई है, गेमिंग को लेकर सेम है। नेक्स्ट बात करें बैटरी चार्जिंग और प्लेबैक टाइम की, तो चार्जिंग केस 600 mAh की बैटरी के साथ में आता है, ईच ईयरफोन 70 mAh की बैटरी के साथ में आती है। Next charging case full charge होने में ढाई घंटे का टाइम लेता है और ईयरफोन फुल चार्ज होने में एक घंटे का टाइम लेती है। फास्ट चार्जिंग मेंशन नहीं की गई है, बट अगर आप ईयरफोन को टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए चार्ज करते हैं तो आपको तीन से चार घंटे का प्लेबैक टाइम आराम से मिल जाएगा। अब यहाँ पर बात करें प्लेबैक टाइम की, कंपनी ने मेंशन किया है अप टू 120 आवर्स का प्लेबैक टाइम अगर आप 50% के वॉल्यूम पर म्यूजिक सुनते हैं। बाकी जो मैंने टेस्ट किया वो नंबर्स मैं आपको बता देता हूं। पहले आप एक टेस्ट देखिए जो मैंने इस ईयरफोन का प्लेबैक टाइम टेस्ट किया।
तो दोनों ईयरफोन को मैंने कर दिया फ़ोन से कनेक्ट और दोनों ईयरफोन में हंड्रेड हंड्रेड परसेंट बैटरी है और टाइम आप देख लीजिए इलेवन थर्टी नाइन हो रहे हैं रात के। तो यहाँ पर अब इन दोनों ईयरफोन में मैं हंड्रेड परसेंट के वॉल्यूम पर कॉन्टीन्यूसली सॉन्ग्स प्ले करने वाला हूँ विदाउट ए एन सी। देखते हैं कितना देर तक जो है ये ईयरफोन प्लेबैक टाइम देती है। तो यहाँ पर मैं सॉन्ग स्टार्ट कर देता हूँ, टाइम आप देख लेना। अभी जो है नेक्स्ट डे स्टार्ट हो चुके हैं, सुबह के ग्यारह बज रहे हैं। तो यहाँ पर ग्यारह घंटे बीस मिनट हो चुके हैं, इसमें फुल वॉल्यूम पर कॉन्टीन्यूसली अभी भी म्यूजिक प्ले हो रहा है। और अभी मैं आपको दिखा रहा था उसमें कितनी परसेंटेज बैटरी बची है।
तो यहाँ पर 21 22% बैटरी अभी भी बची है दोनों ईयरफोन में। देखते हैं कितना प्लेबैक टाइम और ये देती है, अभी तक तो काफ़ी सही लगा।
यहाँ पर ईयरफोन को फुल चार्ज करने के बाद मैंने कॉन्टिन्यूसली 100% के वॉल्यूम पर विदाउट एएनसी म्यूजिक प्ले कर रखा। इसने टोटल 16 आवर्स का प्लेबैक टाइम दे दिया, जो कि काफी बढ़िया। अगर मैं 50% के वॉल्यूम पर म्यूजिक प्ले कर रखता आराम से ये 19 टू 20 आवर्स का प्लेबैक टाइम दे देती। ये ईयरफोन इस चार्जिंग केस से एक्स्ट्रा 4 टाइम्स और चार्ज हो जाती है, तो यहाँ पर जो ओवरऑल प्लेबैक टाइम हो जाता है अराउंड 80-90 आवर्स का आराम से मिल जाएगा अगर आप इसको 50 टू 100% के वॉल्यूम पर म्यूजिक सुनते हैं। अगर 100% पर सुनेंगे तो अराउंड 70-75 आवर्स का आराम से मिल जाएगा। बाकी यही same to same playback time battery हमें boat nirvana विदाउट एएनसी वाले ईयरफोन में भी देखने को मिलती है, डिफरेंस नहीं है कुछ भी। पर सबसे पहले boat nirvana ion ANC और boat nirvana ion without ANC वाले ईयरफोन के बीच में डिफरेंस बोलूं, चार्जिंग केस के मटेरियल का डिफरेंस है। निर्वाणा आयन एएनसी में एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन दिया गया है, निर्वाणा आयन विदाउट एएनसी में एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन नहीं दिया गया। निर्वाणा आयन एएनसी में डुअल कनेक्टिविटी दी गई है, निर्वाणा आयन विदाउट एएनसी में डुअल कनेक्टिविटी नहीं दी गई। ये मेजर मेजर डिफरेंस है। बाकी यहाँ पर साउंड क्वालिटी में भी हल्का सा डिफरेंस है। निर्वाणा आयन एएनसी में जो क्रिस्टल बायोनिक साउंड दी गई है वो मच बेटर है निर्वाणा आयन विदाउट एएनसी वाले ईयरफोन में जो बैलेंस साउंड दी गई है उसके मुकाबले में। तो ये चार मेजर डिफरेंस है, उसके अलावा दोनों के बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं है। अगर आपको ये चार चीजें चाहिए तो आपको निर्वाणा आयन एएनसी के साथ में जाना चाहिए, अदरवाइज आप निर्वाणा आयन विदाउट एएनसी के साथ में भी जा सकते हैं। अब ये तो बात हो गई दोनों में से कौन सा लें। अब यहां पर बात करते हैं boat nirvana ion ANC 2800 rupees के प्राइस पर ले या ना ले। तो यहां पर जो मुझे कमियां लगी वो पहले मैं आपको बताता हूं। एएनसी का फीचर प्राइस के हिसाब से मुझे ठीक लगा, और भी बेटर हो सकता था। कॉलिंग इसकी आउटडोर के लिए मुझे अबव एवरेज लगी, इंडोर के लिए बेस्ट है, लेकिन प्राइसिंग के हिसाब से और बेटर हो सकती थी। इन एयर डिटेक्शन का फीचर मुझे ठीक ठाक लगा। ये तीन चार मुझे हल्की फुल्की कमियां देखने को मिली, आप बोल सकते हैं। बाकी सारी चीजें मैं बेस्ट बोलूंगा। तो यहां पर अब आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सी ले कौन सी ना लें, या फिर दोनों में से कोई भी मत लें, ये आप पर डिपेंड करता है। बाकी Best Buy link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारा Telegram channel जरूर ज्वाइन करना। तो मिलते हैं आपसे ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।